आइए जानते हैं Android System Architecture के बारे में और Android operating system में कितनी परतें होती हैं। Android operating system को कई परतों में बांटा गया है, जिनमें से प्रत्येक अलग-अलग कार्यक्षमता प्रदान करता है। कुल मिलाकर पांच मुख्य परतें हैं जो ऑपरेटिंग सिस्टम को हार्डवेयर से सॉफ्टवेयर तक जोड़ती हैं। लिनक्स Kernel, यह एंड्रॉयड का दिल है और हार्डवेयर संसाधनों जैसे मेमोरी, प्रोसेसर और स्टोरेज को सीधे नियंत्रित करता है। यह अन्य परतों के बीच संचार का भी प्रबंधन करता है। लिनक्स Kernel पर आधारित यह सुरक्षा, ड्राइवर मैनेजमेंट और मेमोरी मैनेजमेंट जैसी कार्यात्मकताओं को संभालता है। Hardware abstraction layer HAL layer. यह परत विभिन्न हार्डवेयर घटकों जैसे कैमरा, सेंसर और डिस्प्ले के लिए ड्राइवर प्रदान करती है। यह विभिन्न हार्डवेयर विक्रेताओं से उपकरणों के बीच कंपैटिबिलिटी सुनिश्चित करता है। एप्लीकेशन सीधे HAL से बातचीत नहीं कर सकते। वे इसके बजाय ऊपरी परतों के माध्यम से संसाधनों का अनुरोध करते हैं। नेटिव लाइब्रेरी और Android run time ART. Native library C या C plus plus में लिखी गई होती हैं और सिस्टम स्तरीय कार्यों को करने के लिए उपयोग की जाती है। उदाहरण के लिए ग्राफिक्स प्रोसेसिंग के लिए ओपन जीएल लाइब्रेरी का उपयोग किया जाता है। ART Android run time ART वह वातावरण है जिसमें एंड्रॉयड Apps चलते हैं। यह डेल्विक वर्चुअल मशीन DVM का उत्तराधिकारी है और बेहतर परफॉर्मेंस एंड मेमोरी मैनेजमेंट प्रदान करता है। Android Framework, यह परत एंड्रॉयड का दिमाग है और इसमें महत्वपूर्ण बिल्डिंग ब्लॉक शामिल हैं जो Apps को कार्य करने देते हैं। इसमें एक्टिविटीज, स्क्रीन, सेवाएं, बैकग्राउंड कार्य, कंटेंट प्रदाता, डेटा साझा करना, संसाधन, इमेज, लेआउट और बहुत कुछ शामिल हैं। यह डेवलपर्स को विभिन्न प्रकार के ऐप बनाने के लिए आवश्यक टूल प्रदान करता है। एंड्रॉयड एप्लीकेशन, ये वे एप्लीकेशन हैं जिन्हें आप अपने फोन या टैबलेट पर उपयोग करते हैं। वे जावा में लिखे गए हैं और Android Framework के शीर्ष पर चलते हैं। Apps उपयोगकर्ता इंटरफेस, डेटा प्रोसेसिंग और विशिष्ट कार्यक्षमता प्रदान करते हैं। मुझे आशा है कि आपने इस वीडियो का उतना ही आनंद लिया जितना मैंने इसे बनाने में किया। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो को मिस न करने के लिए घंटी आइकन पर क्लिक करें। मुझे टिप्पणियों में बताएं कि आपने आज क्या नया सीखा। धन्यवाद। Stay awesome and productive.